इस वीडियो में हम मॉडल ट्रेनिंग पर बात करेंगे जो हमारा बेसिक स्टेप है जिसके बाद हम मॉडल को एवैलुएर करते हैं जो फंक्षन यूज होता है वह फिट फंक्षन होता है जिसके साथ आप मॉडल को ट्रेनिंग डेटा और लेबल्स पास करते हैं जिस तरह आप यह देख सकते हैं यहां पे मैंने मॉडल.fit function यूज किया है इसमें मैंने इसको ट्रेनिंग पर डिक्टर्स और यहां पे वाय ट् बैच साथ यहां पे लिए जो कि ट्वंटी है नमबर फिपॉक्षन क्या होता है इनको हम डिसकस करेंगा और यहां बैच साथ रखा है यह भी हम डिसकस करेंगे कि यह बैच साथ क्या होता है फिट फंक्षन जो है वो बैक प्रोपागेशन यूज करता है और इसके पास जो मिनिममम इसके जो गोल होता है वो इसको हमने जो कमपाईलिशन के वक्त लॉस फंक्षन दिया होता है वो उसको मिनिमाइज करना होता है तो इसको जो मिनिमाइज करना होता है तो इसको जो मि as a input दिया था compile में उसको ये minimize करेगा अब बैक propagation कैसे काम करती है इसका algorithm मैं बता देता हूँ आपको back propagation में ये होता है कि सबसे पहले आप अपने weights को initialize करते हैं और weights को initialize करने के भी दो तीन methods हैं जिसमें से सबसे common method जो है वो random initialization है और zero initialization है random initialization में ये होता है कि आप अपने सब जो model के weights हैं वो randomly initialize करते हैं और जो zero initialization में ये होता है कि आप सारे weights zero से initialize करते हैं तो सबसे पहला step है initialization of weights आपने weights initialize कर लिए उसके बाद आपने सबसे पहला दूसरा step ये होता है कि आपने forward propagation का step करना है और फरवर प्रोप्रोप्रोगेशन के स्टप में आप अपने एक्टिवेशन को कम्प्यूट करते हैं उसके बाद आप कैलकुलेट करते हैं एरर को आप जब अपनी फाइनल लेयर पर पेंच चुके हैं और आपके पास एक अरर आचका हुआ है तो अब उसस अरर को बैग प्रोपागेट करें यानि आपकी जो model के layers हैं जो previous layers हैं आपकी final layer के previous layers हैं till the end of the stacked layers आप वहाँ उनको pass करें और आप हर weight function का gradient calculate करें और loss function के respect से उसका gradient calculate करके आप उस weight को update करें इसकी termination condition अमोमन यह होती है कि आप एक बहुत चोटी सी value specify कर देते हैं और अगर loss function जो है वह उस value से कम हो जाता है तो वह आपकी training automatically stop हो जाती है for example अगर आप mention करते हैं कि जो आपकी termination condition है for example वह 0.001 है अगर इतना loss होगा तो वह आपकी जो training है वह stop हो जाएगी अब देखते हैं कि यह fit function चलता कैसे है हमारा यह code है जो हम शुरू से use कर रहे हैं यह compile हो रहा है हमारा model और उसके बाद यह मैं fit function यहां पे call कर रहा हूँ और जब यह fit function complete हो जाएगा complete हो जाएगा उसके बाद यह एक print statement है जिससे में पर चल जाएगा यह model train हो गया हुआ है यह आप देख रहे हैं यह model train हो रहा है यह epochs चल रही है यहां पे हमें loss और accuracy जो है वो नजर आ रही है और यह accuracy बड़ी flat सी है हर epoch के बाद यह 71% तकरीबान और जो loss function है वो 0.28 है तो यह एक बड़ी reasonable सी performance है जो हम एक model से एक्सपेक्ट कर सकते हैं